स्किन केयर हम करने वाले हैं, लेकिन आज खास क्या होने वाला है ये आप इस वीडियो में देखिए। चमक चमाती लाइट से आप परेशान ना होएं दोस्तों, ये मैंने स्पेशल इफ़ेक्ट डाला है कि आप इम्प्रेस होकर पूरा वीडियो देखेंगे, क्योंकि आप वीडियो आधा ही देखते हैं।
गर्मियाँ आ गई हैं जी और गर्मियों में आपको इंतजार रहता है कि Monika के पिटारे से कुछ नया नया आपको आना ही चाहिए दोस्तों। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही स्पेशल सा फेशियल जो आसानी से घर पे हो जाएगा। हम सबको पता है कि जो टमाटर होता है उसमें बहुत ही पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, हमारे स्वास्थ्य के लिए तो लाभ करता ही करता है, ऐसे ही हमारी त्वचा पे एज अ ब्लीच भी काम करता है। अगर आपने चेहरे का टैन हटाना है तो टमाटर का face pack जरूर लगाइए। लेकिन आज इस वीडियो में क्या है खास वो हम देखेंगे दोस्तों। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका kudrat care में और मैं हूं Monika. हमेशा की तरह आज भी एक छोटी सी कोशिश है मेरी कि आपके लिए कुछ नया, कुछ यूनिक face pack और फेशियल लेके आने की। इसके होंगे तीन से चार स्टेप, इसको एक एक करके भी लगा सकते हैं, हर दिन एक लगाइए या आप महीने में एक बार ये चारों एक साथ कर सकते हैं। त्वचा के हिसाब से किस तरह से आपने मॉडिफाई करना है वो आपको तभी पता चलेगा जब आप वीडियो पूरा और ध्यान से देखेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि नए नए वीडियो का इंफॉर्मेशन आपको मिल जाए दोस्तों। और जब वीडियो पूरा देखते हैं तो लाइक का बटन जरूर दबाया करो, क्योंकि आपका लाइक मुझे मोटिवेट करता है नए नए और अच्छे अच्छे वीडियो बनाने में दोस्तों। अब बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं कि आखिर आज की खास home remedy है क्या। मैंने वॉश कर लिया है, थोड़ा बहुत मेकअप डस्ट पोल्यूशन था, बेसन से क्लीन किया है मैंने चेहरा, उसको हमने निकाल दिया है। और अब हम बालों को बांध लेंगे क्योंकि face pack लगाना है तो बालों में ना लग जाए कहीं, चिपक जाता है एकदम से ना। वैसे तो हेयर ऑयलिंग का वीडियो बनाना ही है मैंने आज, दो घंटे के लिए लगाएंगे। तो चलिए जी शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने ले लेना है टमाटर। टमाटर को मैंने ये मिक्सी के जार में डाल के पीस लिया है, आप चाहें तो आप कद्दूकश भी कर सकते हैं। सिर्फ टमाटर लिया इतना सा और आपने अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से क्लीनिंग कर लेनी है इससे। इसमें हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें दिखाऊंगी मैं आपको। लेकिन अगर आपको लगे कि आपका जो फेस पे जो प्रोडक्ट आप लगा रहे हैं, जो इंग्रेडिएंट आप ऐड कर रहे हैं वो थोड़ा हार्ड हो रहा है, तो आपने टेंशन नहीं लेनी है। आपने सिर्फ और सिर्फ टमाटर का जूस ही उसमें ऐड करना है, तो उसके अलावा कुछ नहीं। थोड़ा सा ऐसे कर ले, गला खराब हो जाएगा नहीं तो।
तो ये हो गया हमारा फर्स्ट स्टेप। अब मैंने यहाँ पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है दूसरे स्टेप के। आप Coffee Powder ले सकते हैं, आप चाहें तो आप मसूर दाल का आटा ले सकते हैं, आप चाहें तो पिसा हुआ ओट्स ले सकते हैं, आप चाहें तो पिसी हुई चीनी ले सकते हैं, आप चाहें तो आप ड्राई जो पाउडर होता है चावल का वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ये ओट्स का पाउडर है, मैंने ओट्स को पीस के रखा है। मैं गर्मियों के दिनों में अक्सर इसका इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि स्किन क्लीनिंग के लिए और टाइटनिंग के लिए और फेशियल हेयर से छुटकारा दिलाने के लिए ये काफ़ी बेहतरीन चीज़ है। वैसे तो मैंने आपके लिए वीडियो बनाया था, आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो आप देखिए, ज़रूर देखिए, आपको लाभ ही मिलेगा उससे, है ना। तो ये हो गया जी। अगेन आपने दो से पाँच मिनट इसकी कर लेनी है मसाज। अच्छा, यहाँ मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि भाई ये बहुत इजी है। इसको आप हफ्ते में एक बार, इसको आप एक दिन छोड़ के एक दिन, या आप महीने में एक बार, जैसे आपको सूटेबल है आप वैसे कर सकते हैं। कोई एक चीज आप रोज कीजिए, इसमें से आपकी स्किन ग्लो करेगी। दो से पांच मिनट मसाज किया, रहने दिया। अब आपने क्या करना है, अब ले लेना है आपने थोड़ा सा ऑयल। कोई भी ऑयल आप ले सकते हैं। मैं यहाँ बादाम का तेल ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा चीज़ें मैं नहीं इस्तेमाल करती हूँ, आपको पता है। तो फेशियल ऑयल अगर कोई और इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन मेरी त्वचा जो है बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है, इवन गर्मियों में भी बहुत ड्राई रहती है, तो मैं यहाँ तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो ये हो गया है। अब हमने <clears throat> क्या करना है जी, अब हमने इसको लगा रहने देना है और थोड़ी देर बाद फिर से थोड़ा सा टमाटर का जूस लेना है हमने और इसके ऊपर एक लेयरिंग मसाज कर लेनी है और फिर लगा रहने देना है फिर से पाँच से दस मिनट। और फिर चेहरा वॉश करना है नॉर्मल पानी से और सोप का इस्तेमाल, फेस वॉश का इस्तेमाल नहीं करना है। मॉइस्चराइजर हमने जरूर लगाना है। तो ये थी हमारी आज की home remedy. मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए ये बेनिफिशियल जरूर होगी। हम ऐसे ही मजे मजे की वीडियो देखते रहेंगे दोस्तों, क्योंकि मैं आपके लिए प्रॉपर समर स्पेशल सीरीज लेके आ गई हूँ। आपको हर दिन एक वीडियो और अगले दिन एक रील मिलेगी दोस्तों, तो कोई भी दिन जाया नहीं जाएगा आपका, आपको नई नई होम रेमेडीज मिलती ही रहेंगी। तो चलिए जी, हम जल्द मिलेंगे नए इंफॉर्मेशन और नए वीडियो नई रील के साथ। तब तक बहुत सारी मस्ती कीजिए दोस्तों। Bye bye.